इस इस मन शर्मा, वेल्कॉन वा यूटॉउब चानल, वीडियो में हम लोग अनारिसस करेंगे, निफ्टी और मैंने अनारिसस करेंगे, कल के ट्रेडिंग सेशन में क्या-का लेविल्स पासिबल है, ये वीडियो देखने से पहले आप ये वाल वीडियो देखना, तो आपको continuation में समझ में आएगा कि मैंने last video में क्या analysis किया था और क्या targets दिये थे so nifty और bank nifty दोनों में मैंने last video में बताया था कि upside momentum हमें देखने को मिल सकता है और मैंने आपको bank nifty में 32,000 32,500 तक है target दिये थे और nifty में मैंने आपको बोला था 14,500, 14,600 यह levels हमें देखने को मिल सकते है और मैंने आपको last video में यह भी बता था कि bank nifty काफी जादा stronger as compared to nifty अगर आप मेरा telegram channel का message देखो मैंने 925 को trade दिया था bank nifty में put sell 31,500 का put मैंने sell दिया था 550 में 610 का मैंने stop loss दिया था 450, 400 और 350 यह मैंने target दिया था यह हमारा private group है premium traders group इसमें मैंने trade दिया था और यहां पर आप देख सकते हो इसी put ने 368 का low बनाया साड़े क्या रख के असपास 925 को मैंने trade दिया था 550 में sell और साड़े क्या रख के असपास यह put ने low बनाया 368 यानि इसमें हमें almost 170 180 points का profit हुआ काफी अच्छा intraday में पैसा आया और उसके बाद second half में bank nifty volatile हो गया अब हम लोग discuss करते है कल के session में क्या-क्या levels possible है यह bank nifty का daily chart है और लगातार में पिछले 7-8 दिन से यही आपको concept बता रहा हूँ कि यहां पर एक trend line का resistance है यह trend line का resistance यह cross नहीं कर पा रहा है यह जो level है यह level भी यहां पर resistance का काम करेगा तो यहां पर multiple resistance है 32,000, 32,500 के असपास अगर आप देखो Friday को bank nifty ने यह trend line का resistance तोनने की कोशिश की थी लेकिन उसके बाद second half में हमें aggressively fall देखने को मिला 32,000 के उपर sustain नहीं हुआ और high के level से हमें 400-500 point का fall हमें देखने को मिला second half में aggressive selling हमें second half में देखने को मिली Friday को और इतना जो closing दिया है वो trend line के नीचे ही closing दिया है यहां पर आप ध्यान से देख सकते हो तो जब तक यह trend line resistance cross नहीं करता तब तक bank nifty में 32,000 के असपास upside of the channel इसने test किया फिर वापस वहां से हमें fall देखने को मिला यह channel का जो target आता है वो आता है somewhere around 29,000 28,000 के असपास लेकिन उसके पहले important support जो है वो है 30,000 के असपास जो कि मैंने आपको last 7-8 video में बता है 30,000 आने के probability काफी ज़्यादा है bank nifty में 30,000 एक major important support होगा bank nifty के लिए so कल के session में आप short के तरफ ज़्याद आन दे सकते हो bank nifty अगर 32,000 के असपास कोई भी bounce करता intraday में काफी अच्छा short रहेगा 11,500 के stop loss के साथ आप short कर सकते हो उससे ज़्यादा stop loss मत रखना और नीचे में 31,500 और 31,000 तक के target हम लोग expect कर सकते हैं अब हम लोग analysis करते है bank nifty का 15 minute का chart मैंने आपको last studio में बताया था कि gap पुरा fill up हो सकता है exactly यह पुरा gap fill up हुआ और वापस हमें fall देखने को मिला अब Monday को open कापी होते हो काफी ज़ादा important है अगर gap up opening होता है अगर 32,000 के ऊपर gap up opening हो रहा है तो higher chances है यह जो gap है यह भी fill up कर सकता है magnitude तो 32,000 के ऊपर अगर open होता है तो आपको buying के तरफ जाद आन देना है अगर flat opening हो रहा है या gap down opening हो रहा है तो आपको short के तरफ जाद आन देना है और यहां पर आप देख सकते हो इसने यह trend line भी तोड़ा है इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि short के तरफ जाद यान देना क्योंकि trend line भी इसने तोड़ दिया है और Friday को closing जो है यह trend line के नीचे ही close हुआ है और वो भी bearish pattern के साथ में close हुआ है तो aggressive selling हमें देखने को में सकती है Monday को भी first half में 31,500 और 31,000 तक के target के हमें इसको trade कर सकते है अब हम लोग analysis करते हैं Nifty daily chart यह Nifty का daily chart है और यहां पर भी आप देख सकते हो almost same kind of pattern बन रहा है इसमें भी trend line का resistance है इसने तो trend line का resistance cross भी नहीं किया बैंक निफ्टी ने at least trend line का resistance cross किया था लेकिन Nifty ने trend line का resistance भी cross नहीं किया 14,500 के level को भी यह touch नहीं कर पाया और उससे पहले हमें fall देखने को मिला है तो इससे पता चल रहा है कि Nifty जो है वो काफी जादा weak है as compared to bank Nifty bank Nifty काफी जादा strong लग रहा है और Nifty काफी जादा weak लग रहा है और Nifty में भी आप देख सकते हो यह trend line के नीचे ही trade कर रहा है तो fall होने के chances अभी भी जादा है gap down opening भी हमें देखने को मिल सकता है क्योंकि Friday को second half में एक बड़ा fall हमें देखने को मिला था और उपर के level से aggressively हमें long potions unwind होते हैं देखने को मिला इसलिए gap down होने के chances भी जादा लग रहे है लेकिन बड़ा gap down में expect नहीं कर रहा 50-60 point gap down हो सकता है Nifty क्योंकि इसमें काफी जादा potions long unwinding होती Friday के second half के session में तो 50-60 point का gap down भी हमें देखने को मिल सकता है Nifty में यहाँ पर यह जो last swing आये है यहाँ पर यह level यहाँ पर resistance का काम करेगा तो Nifty में भी multiple resistance है 14,500-600 के असपास और उसी के असपास resistance लेकर यह बार-बार fall हो रहा है अगर यह यहाँ से fall continue करता है तो 13,600 तक भी Nifty आ सकता है 14,000 पहला target होगा psychological level जो है और 13,600 यह second target हम लोग expect कर सकते है यह targets मैंने अल्रेड़ी पिछले 7-8 वीडियो में दिये हुए अभी भी मेरे targets वही है 14,000 और 13,600 Nifty में अगर कोई भी bounce मिलता है 14,400 के असपास तो आप aggressively short कर सकते हो 50 start point के stop loss के साथ short करना 50 start point से ज़्यादा का stop loss मत रखना और नीचे में 14,000 और 13,600 तके targets हम लोग expect कर सकते है positional trading में, swing trading में अब हम लोग इसका 15 minute का chart भी analysis करते Nifty ने exactly एक gap fill up किया है अब देख सकते हो यह जो gap pending था यह fill up किया है यहाँ पर यह gap अभी भी pending है अगर यह gap up opening होता है let's say 14,500 के अगर उपर opening होता है तो हमें इसे short नहीं करना है तो higher chances है यह भी fill up कर सकता है 14,500 के उपर अगर opening होता है तो हम लोग इसको short बिल्कुल भी नहीं करेंगे लेकिन flat opening होता है यह gap down opening होता है 50 start point तो हम लोग इसको aggressively short कर सकते है अगर 14,500 के उपर gap up opening हो रहा है तो हम लोग इसको short नहीं करेंगे और अगर बहुत बड़ा gap down हो रहा है 1500-200 point का nifty में gap down हो रहा है तो हम लोग price action का wait करके फिर trade करेंगे अगर कुछ भी live market में changes होगा levels में तो मैं आपको telegram channel में update कर दूँगा यह मेरा telegram channel है आप telegram channel join कर सकते हो और यह हमारा private group है premium traders group इसमें जो normal telegram group है उससे ज़्यादा calls मिलते हैं इसमें learning webinars में मिलते हैं और इसमें investment calls भी मिलते हैं तो अगर आपको premium traders group join करना है तो आप premium traders group भी join कर सकते हो premium traders group कैसे join कर सकते हैं इसका details मैंने already ये telegram channel में दिया हुआ है और अगर आपको options strategies सीखना है algo trading सीखना है automation trading सीखना है derivative open trust analysis सीखना है live market में open trust कैसे track करते हैं position analysis कैसे करते हैं long build up short build up तो आप हमारे courses join कर सकते हो options के course में काफी सारी strategies मैंने cover की है और derivative open trust का जो course है इसमें मैंने live market में open trust data कैसे analysis करना है वो सिखा है algo trading में मैंने automation करना सिखा है कि अगर आपको कोई strategy आती है तो आप उसको automation कैसे कर सकते हो तो इसका भी link मैंने video के description box में दिया हुआ है और mobile app का भी link मैंने video के description box में दिया हुआ है अगर आपको वीडियो रहनाने से अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरू करना थैंक्स लट फार वाचिंग दे वीडियो, सी यू इन दे नेक्स वीडियो